A solution containing 2 gram of a non-volatile solute in 20 gram of water boils at this temperature. The molecule the molecular mass of the solute is, देखिए क्या है कि 2 ग्राम आपका सॉल्यूट है नॉन वॉलेटाइल, वो डाल दिया 20 ग्राम ऑफ वाटर। अब कह दिया कि जो सॉल्यूशन है ये आपका ये बॉयल हो रहा है 373.52 केल्विन पे, करेक्ट। तो अगर मैं डेल टी बी निकालने की कोशिश करूं, डेल टी बी क्या हो जाएगा, ये 373.52 यानी जो सॉल्यूशन का हुआ माइनस जो आपका वाटर का होता है यानी 373 केल्विन। क्यों 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे वाटर बॉयल होता है, 273 ऐड कर दो तो 2373 केल्विन हो गया। तो डेल टी बी की वैल्यू हो गई आपकी 0.52, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया। अब मुझे क्योंकि मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट बताना है, we know कि जो डेल टी बी की वैल्यू क्या होती है, van't Hoff factor I into K B, okay, into molality. समझ में आया आपको ना? अब इसमें देखिए गाइस, आपको के बी तो गिवन है, ठीक है, मोलैलिटी भी निकाल ही लोगे, आई की वैल्यू क्या होगी। देखिए क्या होता है कि वैसे तो हमें पता है इलेक्ट्रोलाइट और नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए, ठीक है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए आप हमेशा 1 लेते हैं। देखिए क्या होता है, नॉन वॉलेटाइल की बात हो रही है, नॉन वॉलेटाइल जो सॉल्यूट होते हैं वे जब भी आप नॉर्मली क्या होता है कि वे कम डिसोसिएट होते हैं। जनरली क्या करते हैं, एक सिंबल, सिंगल मॉलिक्यूल की फॉर्म में ही वे डिसोल्व हो जाते हैं, ठीक है। ना तो ये नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डिसोसिएट होते हैं, ना ही मिलके कुछ बड़ा ग्रुप बना देते हैं। दे वे बेसिकली इनमें क्या करते हैं कि जब भी आप उसको वाटर में डाल रहे हो फॉर एग्जाम्पल, वे एक सिंगल मॉलिक्यूल की फॉर्म में रहना पसंद करते हैं, फॉर एग्जाम्पल 1, समझ में आया? तो यानी एक मॉलिक्यूल एक मॉलिक्यूल ऐसे कुछ रिएक्शंस हो, हो जाएगी, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है कि जनरली हम क्या करते हैं कि जो नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट है उसकी जो आई है वो हम 1 ले लेते हैं। क्यों? क्योंकि वेंट ऑफ फैक्टर क्या है कि जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स है सॉल्यूट के डिसोसिएट हुए, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि हालांकि इसमें आपको दिखेगा कि बॉइलिंग पॉइंट में अफेक्ट हुआ है कुछ, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि आई की जो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है उनकी आई जनरली हम 1 मान के चलते हैं। इतना समझ में आएगा इस आपको, ठीक है। तो I equals to 1, K B की वैल्यू 0.52 है, मोलैलिटी क्या हो जाएगी, मास ऑफ सॉल्यूट यानी ग्राम अपॉन मॉलिक्यूलर मास, ये जो आपको निकालना है, into mass of solvent. Mass of solvent क्या हो गया, 20 ग्राम, 20 इंटू टेन पावर माइनस थ्री कर दो तो किलोग्राम में आ जाएगा, ओके। अब इसको जब आप पूरे को, आ, ये हो गया एम, और डेल टी बी क्या हो गया यहाँ पे 0.52, ओके, ठीक है। अब यहां से बस आपको एम की वैल्यू निकालनी है, एम इक्वल्स टू हो जाएगा two into point five two divided by twenty into ten power minus three, okay, और ये हो गया 0.52, समझ में आया? तो ये इससे कैंसिल हो गया, एम की वैल्यू आ जाएगी आपकी two upon twenty into ten power three यानी 100 ग्राम पर मोल, ठीक है।